उत्तर प्रदेश के हरदोई जिला मुख्यालय से 15 किलोमीटर दूर मौजूद ग्राम सकाहा में एक प्राचीन शिवलिंग मौजूद है। इस मंदिर से जुड़ी हुई तमाम सी चौंकाने वाली कहानियां और तथ्य जुड़े हुए हैं। इस प्राचीन मंदिर में चमत्कारी शिवलिंग की महत्ता को जानकर लोग दूर दूर से यहाँ आते हैं और भगवान शिव जी की आराधना करते हैं। कहा जाता है कि यहाँ आने वाले लोगों के ऊपर कोई भी संकट क्यों ना हो, उसे भगवान शिव अवश्य ही हर लेते हैं। साथ ही यहाँ मौजूद भगवान शिव के चमत्कारी एवं सिद्ध शिवलिंग के सामने सच्चे मन से अपनी मुराद मांगने वाले सभी भक्तों की मनोकामनाएं भी पूरी हो जाती है। कहा जाता है कि आज से करीब सत्तर वर्ष पूर्व बेहटा गोकुल थाने के मौजूद एक पुलिस दरोगा ने सकाहे के इस चमत्कारी शिवलिंग को बेहटा गोकुल थाने क्षेत्र में स्थापित करवाने के लिए यहाँ की खुदाई करवाई थी। दो दिन तक लगातार खुदाई करने के बाद भी शिवलिंग का कोई छोर और अंत नहीं मिला और नीचे से पानी आना शुरू हो गया। तब दरोगा ने खुदाई रुकवाकर पानी जाने के बाद खुदाई शुरू करवाने का निर्णय लिया। भगवान शिव ने दरोगा को सपने में दर्शन देकर उनके शिवलिंग को यथावत रहने दिए जाने का आदेश दिया था। उसके बाद उस दरोगा ने यहाँ बने छोटे से साधारण मंदिर को एक भव्य मंदिर में परिवर्तित कर दिया था। एक अन्य कहानी सेठ लाला लोहिरमल की है, जो यहाँ से भी ताल्लुक रखती है। कहा जाता है कि सेठ के बेटे को फांसी की सजा हो गई थी। तब घूमने टहलते इस शिवलिंग के महत्व और महिमा से अनजान सेठ लोहरीमल ने दुखी मन से अपने बेटे की फांसी की सजा माफ की जाने की मन्नत मांगी। तभी अगले दिन उसके बेटे को दी जाने वाली फांसी की सजा माफ हो गई और फिर तभी से सेठ ने इस मंदिर में विकास कार्य करना शुरू कर दिया था। इसी तरह से तमाम तथ्य इस शिवलिंग से जुड़े हुए हैं जो इसके महत्व को दर्शाते हैं। संकट हरण सकाहे का शिव मंदिर में मौजूद इस विशाल शिवलिंग के इतिहास से आज भी लोग अनजान हैं। यहाँ तमाम खोजकर्ता आए और गए, लेकिन कोई भी शिवलिंग के इतिहास की जानकारी नहीं जुटा पाया। यहाँ के लोगों का कहना है कि उनके दादा और परदादा के समय में भी यह शिवलिंग यहाँ यथावत मौजूद था। यह शिवलिंग एक स्वयंभू शिवलिंग है जिसका प्राकट्य स्वयं ही हुआ था। लोगों का मानना है कि इसमें स्वयं भगवान शिव का वास है। हरदोई से संवाददाता शाहिद अली की रिपोर्ट।
क्या महत्व है और इसका इतिहास क्या है? क्या चौंकाने वाला इतिहास है इस मंदिर का?
ये मंदिर तो बहुत पुराना है और इसके विषय में और शिवलिंग के विषय में कुछ आदि अंत है नहीं। लोगों ने बहुत ही प्रयास किया लेकिन इसका आदि अंत नहीं मिला। और उसके पहले छोटा मंदिर था, फिर बाद में बड़ा मंदिर हुआ। और उसकी दूसरी विशेषता है कि चौबीस घंटे में तीन रंग बदलता है। सुबह के टाइम में ब्राउन कलर का होता है, फिर बाद में ब्लैक होता है, फिर फिर रात्रि के टाइम में बढ़िया सा सुनहरा रंग का प्रतीत होता है। और हमारे क्षेत्र के ज़िले के अदरवाइज़ सबकी मनोकामनाएँ सिद्ध होती हैं और मंदिर का नाम श्री शिव संकट हरण महादेव है, ताकि हमारे क्षेत्र आदि।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.